हैं। आज एक स्पेशल नए साल का एक ऐसा सेशन शुरू करने जा रहे हैं जिससे आप लोगों को क्लैरिटी हो जाएगी 2022 का Roadmap क्या है, 2022 में काम कैसे करना है। अगर आप मेरे पीछे मेरा बैकड्रॉप देखोगे तो उसमें लिखा हुआ है क्लियर mission 2022 100 प्लस मिलियनेयर्स। इसका क्या मतलब है? अभी हमारी टीम के अंदर 31 लोग ऐसे हैं जो लखपति क्लब में हैं, जो मिलियनेयर क्लब के अंदर हैं। और हमारा टारगेट ये है कि हमने अपने पूरे Modicare परिवार में, मैं टीम नहीं बोलूंगा, मैं परिवार बोलूंगा, हमारे Modicare परिवार में 100 प्लस लखपति लेकर आने हैं इस साल और आ जाएंगे, हो जाएगा, ठीक है। और आज बहुत ही बढ़िया आपको Roadmap देने वाले हैं हम। ये जो Roadmap है दोस्तों, ये पूरे इंडिया के जितने भी जीबीडीज हैं उनका ब्रेनस्टॉर्म करके बनाया गया है under the umbrella of our country mentor Surekha ji. तो आज जो मैं आपको बताने लगा हूं, this is very important road map. किसी को दस हजार बनाना है, पच्चीस हजार बनाना है, पचास हजार बनाना है, एक लाख, दो लाख, तीन लाख, पांच लाख, दस लाख, किसी को पूछने की जरूरत नहीं है। ये Roadmap को आपने फॉलो करना है, क्योंकि ये Roadmap जो है जितने भी बिग बिग थिंक टैंक है Modicare के अंदर, ये उनके द्वारा डिजाइन किया गया है। पहले काफी दिन हमारी मीटिंग चली सारे जीबीडीज की और बहुत ही ब्रेनस्टॉर्मिंग हुई, निकल के जो आया वो आज मैंने पीपीटी में बनाया हुआ है, वो आज आपके साथ शेयर करूंगा। और बोलते हैं ना दोस्तों, एक्शन बिना प्लानिंग के और प्लानिंग बिना एक्शन के दोनों कभी काम नहीं करते। और एक्शन अगर प्लानिंग के साथ करें तो सोने पे सुहागा हो जाता है दोस्तों। तो मेहनत तो आप सभी लोग कर रहे हो, एक्शन आप सभी लोग कर रहे हो, बहुत बढ़िया कर रहे हो, लेकिन अब आज आपको एक नई डायरेक्शन देंगे, जिस डायरेक्शन पे आपने काम करना है दोस्तों। उस डायरेक्शन पे अगर आप काम करोगे, उस Roadmap के ऊपर अगर आप आकर काम करोगे दोस्तों, तो आई प्रॉमिस यू, दुनिया के अंदर कोई ऐसी ताकत नहीं है जो 2022 दिसंबर तक आपका एक लाख चेक आने से रोक सके। I guarantee you on the behalf of all senior leadership of Hindustan, अगर आप इस Roadmap को फॉलो कर लोगे तो एक लाख का चेक तो आपका आएगा ही आएगा दोस्तों। तो मैं ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, मैं एक पीपीटी शेयर करने लगा हूं। So just give me a minute. Yes, so just a minute. हाँ, सो आई होप ये नजर आ रही होगी आपको। इंद्रजीत भाई, ये नजर आ रही है?
यस सर, क्लियर है।
ठीक है सर, तो कोई भी अगर दिक्कत होगी तो बीच में आप बोल देना, ठीक है। सो दोस्तों ये है how to earn ten thousand, twenty five thousand, fifty thousand, one lakh rupees monthly in Modicare. इसमें दो चीजें हैं दोस्तों जो आज आपको एक्सप्लेन करेंगे। पहली है पावर ऑफ हंड्रेड पीवी और दूसरी है टीम ट्वेंटी वन। हंड्रेड पीवी आपको पता है, हंड्रेड पीवी करना हमारा धर्म है Modicare के अंदर। अगर आप मेरे से पूछो कि पहला स्टेप क्या है Modicare के अंदर कामयाब होने का, तो मैं यही बोलूंगा हंड्रेड पीवी। सबसे पहले तो दोस्तों हंड्रेड पीवी करना सीखना है। वो सीखना कैसे? अगर आप अपने प्रोडक्ट्स यूज करते हो, अगर आपके घर पे मैजिक कॉर्नर है, अगर आपके पास डेमो किट है, अगर आप हर रोज एक नए पर्सन को डेमो करते हो, प्रोडक्ट साथ लेके जाते हो, अपनी छोटी छोटी डेमो करते हुए की वीडियोस या प्रोडक्ट्स के टेस्टिमोनियल छोटे छोटे अपने स्टेटस पे डालते हो, व्हाट्सएप के, फेसबुक के, इंस्टाग्राम पे ब्रॉडकास्ट लिस्ट बना के लोगों के साथ शेयर करते हो, तो 100 पीवी करना is just a piece of cake. बहुत ही इजी है 100 पीवी करना दोस्तों, राइट। सो सबसे पहले 100 पीवी करना सीखना है, फिर आगे हमने क्या करना है वो अब बताते हैं आपको। सो यस, सबसे पहले हमने जब 100 पीवी किया तो आप बन जाते हो 100 पीवी क्लब सुपरस्टार, जिसका आपको बैच भी मिलता है हमारी रिकॉग्निशन इवेंट्स के अंदर, और आप पहली सीढ़ी चढ़ जाते हो Modicare के अंदर लखपति बनने की। तो Modicare के अंदर पहली सीढ़ी क्या है, पहला स्टेप क्या है मिलियनर क्लब में आने का, महीने का 1 लाख रुपया बनाने का, महीने का 10,000 रुपया बनाने का, वो है 100 पीवी। तो 100 पीवी करना होता है। अभी जैसे टाइम टू टाइम ऑफर चलती रहती है 100 पीवी के ऊपर, हमने हर ऑफर का फायदा लेना होता है। अभी 10 तारीख तक 10 का दम चल रहा है, उसका फायदा लेना। हमने अपनी जो रेजिडेंशियल ट्रेनिंग वर्कशॉप लॉन्च की है जिम कॉर्बेट के लिए, उसके लिए भी हम उन्हीं लोगों को लेके जाएंगे जो 100 पीवी क्लब सुपरस्टार होंगे। और साथ में दोस्तों यही काम अगर आप 4 लोगों को करवा दो अपनी टीम में, जैसे स्क्रीन पे अगर आप देख रहे हो 1 2 3 4, ये क्या है, ये 4 लेग्स है। 4 लेग्स के अंदर अगर आप 100-100 पीवी करवाते हो, 5 में हो गए आप, टोटल हो गए 5 लोग, तो आप बन जाते हो राइजिंग चैंपियन। अब हम जितने भी रिकॉग्निशन इवेंट किया करेंगे अपनी टीम के अंदर, वहां पर ये वाला स्पेशल रिकॉग्नाइज किया करेंगे राइजिंग चैंपियन का। क्यों? क्योंकि ये राइजिंग चैंपियन ही है दोस्तों जो आगे आगे 10,000 रुपए पे पहुंचेगा, 25,000 पे पहुंचेगा, 50,000, 1 लाख पे पहुंचेगा दोस्तों। और स्पेशल जो हम 23 तारीख को आगाज कर रहे हैं अमृतसर के अंदर, वहां पर दोस्तों जो राइजिंग चैंपियन होंगे हमारे इस महीने के जो 20 तारीख तक बनेंगे, उनकी स्पेशल रिकॉग्निशन भी हम करेंगे। तो जो 100 पीवी क्लब सुपरस्टार होंगे उनका भी वहां पर मान सम्मान किया जाएगा। जो हमारे राइजिंग चैंपियन होंगे, राइट, जो अपना 100 पीवी करेंगे और 4 लेग्स ओपन करके 1 2 3 4, जैसा स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा होगा वहां पर, तो उनका भी राइजिंग चैंपियन के अकॉर्डिंगली हम मान सम्मान करेंगे। अब उसके बाद क्या करना है दोस्तों, जो खुद किया वही आगे उन चारों से करवाना है। पहले आप आए, आपने 4 लोगों को ज्वाइन करवा के उनको 100-100 पीवी कराना शुरू किया, फिर आपने आगे अपना स्ट्रक्चर नहीं बढ़ाना, 5वीं 6वीं 7वीं 8वीं लेग खोलने की जरूरत नहीं है। ध्यान से सुनो, अपने 4 लोग बना लिए 100-100 पीवी करने लिए, अब उनकी हेल्प करनी है उनके 4-4 बनवाने में, राइट। तो आपने पहले अपने 4 बनाए, फिर उन चारों के 4 4 4 बनाए, उनकी भी हेल्प की 100-100 पीवी करने में। बोलने से 100 पीवी नहीं होगा, उनकी हेल्प करनी है करवाने में। देखो 2-3 हजार रुपए का सामान लोग घर पे यूज कर लेते हैं, लेकिन आपने क्या करना है, कम से कम उनकी 2-3 होम मीटिंग करनी है, 2-3 डेमो मीटिंग करनी है।
चाहे लोग ज्वाइन ना हो, आपने उनके कस्टमर बनाने में उनकी मीटिंग करनी है दोस्तों। उससे क्या होगा, उनका हंड्रेड पीवी होना शुरू हो जाएगा। हंड्रेड पीवी करने के लिए सिर्फ बोलना नहीं है, उनके साथ मिलके एक दो बार उनको करके दिखाना है कि हंड्रेड पीवी ऐसे होता है। फिर जो मैंने पहले स्टेप बताए, product use, demo kit, magic corner, हर रोज डेमो करना है, छोटे छोटे खुद डेमो करते हुए की वीडियोस डालनी है और टीटीटी प्रोग्राम करने हैं हंड्रेड पीवी से। मैं आपको एक बात बताता हूँ, आज हमारे एक बहुत अच्छे लीडर हैं अंकुश जी, उन्होंने बड़ा अच्छा एक आइडिया दिया मुझे। आप किसी भी लेग के अंदर, ध्यान से सुनना, मुझे बड़ा अच्छा लगा उनका ये आइडिया अंकुश जी का। आप किसी भी टीम के अंदर 21 लोगों की टीम बनाना चाहते हो ना, सौ सौ पीवी करने वाले की, it's a piece of cake. कैसे, ध्यान से सुनो। सबसे पहले क्या करना है, 21 लोग आपने आइडेंटिफाई करने हैं। क्या करना है, 21 लोग आपने आइडेंटिफाई करने हैं। Then with the help of your team upline और साथ में या फिर कंपनी के ट्रेनर, उनसे आपने टीटीटीज करवानी है हेल्थ और स्किन केयर के ऊपर, उन 21 लोगों की। That's it. मान लो आप, आपकी चार लगे हैं, आप लखपति बनना चाहते हो, तो पहले तो क्या करो, पहले अपनी टीम 21 बनाओ, पूरी अपनी टीम के अंदर 21 लोगों को तैयार कर दो टीटीटी करके, राइट। चाहे ऑनलाइन करो चाहे ऑफलाइन करो, हेल्थ कंपनी के ट्रेनर की हेल्प लो आप, या अपने अपलाइन की हेल्प लो, या खुद आप उनको करो। तो 21 लोगों की पहले खुद टीम बनानी है आपने, टीटीटी सिखाओ उनको। ऐसे दो तो हंड्रेड पीवी छोड़ो यार, दो सौ, दो सौ, तीन सौ, तीन सौ पीवी लोग करना शुरू कर देंगे। कुक्कू को प्रमोट करो, हाईटेक आइटम है हमारे, हेल्थ के ऊपर मास्टरी कर लो। इस इंडस्ट्री का 60% जो टर्नओवर है वो हेल्थ से आता है दोस्तों। तो ज्यादा आपने ये जो किचन के प्रोडक्ट्स है ना, इनके ऊपर ज्यादा फोकस करने की जरूरत नहीं है दोस्तों। ये तो बिना ट्रेनिंग के लोग यूज कर लेंगे, जिसने मसाले यूज करने बाहर से भी लेके आता है, जहां पे कर लेगा। मेन आपने टीटीटी किस चीज की करवानी है, हेल्थ केयर की, स्किन केयर की। वाई, वहां पर एक तो वॉल्यूम ज्यादा है, 60% बिजनेस वॉल्यूम है, और वो बहुत ही ग्रोइंग मार्केट है दोस्तों, जो हेल्थ की मार्केट है। तो सबसे पहले तो हेल्थ सेक्टर को पकड़ लो। अभी दोबारा आजकल कोविड का माहौल सा लग रहा है, लोग दोबारा परेशान होने लगे हैं, उनको पता चल गया भी इम्यून सिस्टम बढ़िया होना चाहिए। आज भी इम्यूनिटी के ऊपर बहुत बढ़िया सेशन हुआ। तो आप सप्लीमेंट्स के ऊपर अपनी मास्टरी कर लो, कंपनी के ट्रेनर की हेल्प लो, सौरभ जी की हेल्प लो, और आपके स्टेट के जो जो ट्रेनर हैं उनकी ऑनलाइन हेल्प लेकर हफ्ते में 2-3 बार उनसे चाहे सेशन करवाओ, उनको बोलो कि सर मेरे 21 लोगों को आप तैयार कर दो, मैंने टीम 21 बनानी है, हमारे अपलाइन मनीष जी ने बोला है टीम 21 बनानी है। अगर आपको किसी भी ट्रेनर की हेल्प चाहिए टीटीटी करवाने में, मुझे बताइए, जहां आप अपलाइन मिलियनर क्लब मेंबर है उनको बताइए, वो आपके लिए ट्रेनर को रिक्वेस्ट करके अरेंज करवाएंगे आपकी 21 लोगों की टीटीटी। अब आपकी टीम 21 बन गई, अब क्या करना है, चार लगे पकड़ के उसमें 21 लोग आइडेंटिफाई करके टीटीटी कराओ, 100 भी करना पीस ऑफ केक बन जाएगा। फिर दूसरी में, तीसरी में, चौथी में, पहले लेकिन खुद अपनी टीम 21 बनानी है। फिर देखना दोस्तों कमाल हो जाएगा, बिलीव मी। अगर आप 21 लोग ऐसे खड़े कर देते हो, 100 पे भी करना तो मजाक बन जाएगा, बच्चों का खेल हो जाएगा दोस्तों, मैं बता रहा हूं आपको। अभी मुझे याद है, आज से तकरीबन 3 साल पहले जब मैंने और डॉक्टर शक्ति जी ने डिसाइड किया था कि हम सौ पीवी का कल्चर बिल्ड करेंगे, तो बहुत सारे लोगों ने हमें बोला था शुरू में, अरे सर हंड्रेड पीवी करना बहुत मुश्किल है, ये डुप्लीकेटेबल नहीं है, ये रहने दें। लेकिन हमें पता था कि नहीं, एक बार कल्चर बिल्ड हो गया तो ये बड़ा मजाक से लगेगा सौ पीवी करना। और आज कितने लोग हंड्रेड पीवी करते हैं दोस्तों, अनबिलीवेबल। और ये जो स्ट्रेटजी है सारी की सारी 2022 की, ये है सौ पीवी के ऊपर यार। सौ पीवी करना है, सौ पीवी करवाना है और 21 लोगों की टीम बनानी है with the help of TTT, demo kit, magic corner, और साथ में उनके साथ जा जाके दो तीन चार पांच डेमो की मीटिंग करवा के उनसे ये काम करवाना है। इक्कीस सौ जीपीवी हो जाएगा। आप इस लेवल पे आते आते आराम से ये लगा के चलो भी डायरेक्टर तो बन ही जाओगे आप कम से कम। तो आपका चेक जो होगा छह हजार के आसपास हो जाएगा और आप बन जाओगे टी ट्वेंटी वन चैंपियन, जिसके पास 21 लोगों की टीम होगी सौ पीवी करने वाले की, जिनके पीजीबीबी के अंदर, वो कहलाएंगे टी ट्वेंटी वन चैंपियन। हम हंड्रेड पीवी वालों की सेलिब्रेशन किया करेंगे जबरदस्त, जो हमारे राइजिंग चैंपियन है उनकी सेलिब्रेशन किया करेंगे। और दोस्तों जो हमारे टी ट्वेंटी वन चैंपियन हुआ करेंगे ना, उनकी तो ऐसी सेलिब्रेशन किया करेंगे अपने रिकॉग्निशन इवेंट्स के अंदर, आप याद करोगे। एक बार आपने वो सेलिब्रेशन देख ली ना दोस्तों, तो आपको लगेगा यार काश मैं भी कर लेता पिछले महीने। और इतना जबरदस्त मोमेंटम बनने वाला है अपनी टीम के अंदर, मैं बता नहीं सकता आपको, क्योंकि हमारी टीम पूरे हिंदुस्तान के अंदर फेमस है माहौल बनाने में। ठीक है, माहौल बनाना हम सब लोगों को आता है और इस साल के एंड तक सबसे ज्यादा टीम चैंपियन टी ट्वेंटी वन जो चैंपियन होंगे दोस्तों, वो हमारी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर होने वाले हैं। ठीक है, तो पहले खुद सौ पीवी किया, चार लोगों को करना सिखाया, आप बन गए राइजिंग चैंपियन। फिर हमने टी ट्वेंटी वन चैंपियन बनना है, यानी कि बीस लोग नीचे एक आप हो गए, टोटल हो गए इक्कीस, आपका चेक आ जाएगा छह हजार के आसपास। अब आप बन गए T twenty one champion. What is next, अगला स्टेप क्या है? आप खुद तो बन गए, अब नीचे एक टीम के अंदर टी ट्वेंटी वन चैंपियन बनाना है। आपकी साइड पे चार लगे होनी चाहिए वैसे टी ट्वेंटी वन वाले, एक नीचे बना देना है अब, तो आपका जो चेक होगा लगभग बारह हजार के आसपास हो जाएगा, आप बन जाओगे सीनियर डायरेक्टर। ठीक है, ये है फोर्थ स्टेप। पहले खुद सौ पीवी किया, फिर चार लोगों को कराया, फिर हर लग में चार चार लोगों को कराया, आप बन गए टी ट्वेंटी वन चैंपियन। अब साइड पे आप खुद टी ट्वेंटी वन चैंपियन बन गए और साथ में आपने नीचे एक डेप्थ के अंदर आपने क्या किया, एक टी ट्वेंटी वन चैंपियन बना दिया और आपकी इनकम होगी बारह हजार के करीब। अब व्हाट इज नेक्स्ट, अब आप टी ट्वेंटी वन चैंपियन बन गए, नीचे एक बनाया था टी ट्वेंटी वन चैंपियन, अब उसके नीचे एक टी ट्वेंटी वन बना दिया। आपने साइड पे रहना है टी ट्वेंटी वन चैंपियन, वो मेंटेन करके चलना है, ठीक है। और नीचे वाला जो है सीनियर डायरेक्टर, उसने भी साइड पे टी ट्वेंटी वन करना है। मतलब ये तीन गोले हैं, आप भी टी ट्वेंटी वन चैंपियन हो साइड पे, नीचे वाला भी टी ट्वेंटी वन है, उसके नीचे वाला भी टी ट्वेंटी वन है, आपका चेक बन जाएगा दोस्तों पच्चीस हजार प्लस। आपका टाइटल क्या होगा इस टाइम, इस टाइम सीनियर डायरेक्टर। सिर्फ सीनियर डायरेक्टर टाइटल पे अगर आप टी ट्वेंटी वन पे हो, मतलब फिफ्टी सिक्स थाउजेंड जो पीजीबी भी है, वो आप कर रहे हो, नीचे वाला भी कर रहा है, उसके नीचे वाला भी कर रहा है, तो आपकी इनकम दोस्तों हो जाएगी लगभग पच्चीस हजार प्लस, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आप प्लस आपकी इनकम हो जाएगी दोस्तों, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड प्लस। किस लेवल पे? सीनियर डायरेक्टर लेवल पे दोस्तों, सीनियर डायरेक्टर लेवल पे आपकी इनकम होने वाली है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड प्लस। अब आगे चलते हैं एक स्टेप और। अब अपने दो लेगों के अंदर दो दो T twenty one T twenty खड़े कर दिया, आप भी साइड पे टी ट्वेंटी वन। यहां पर आपका टाइटल क्या होगा? Executive director. सिंपल, पांच टी ट्वेंटी वन है, हर लेग में दो दो, आपने साइड पे भी टी ट्वेंटी वन किया, टोटल पांच लोग हो गए टी ट्वेंटी वन। आपकी इनकम ईडी लेवल पे, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर लेवल पे पचास हजार प्लस होगी। मेरी एक रिक्वेस्ट है आप लोगों को, इस साल आप टाइटल मत प्रमोट करना दोस्तों, ये स्ट्रक्चर को प्रमोट करना अगर मोटा पैसा कमाना चाहते हो। टाइटल कब चेंज करना है उसके लिए आप अपनी अपलाइन के साथ काउंसलिंग कर लेना, लेकिन अगर पैसे कमाने हैं ना तो दोस्तों ये जो स्ट्रक्चर बता रहे हैं आपको, ये जो Roadmap आपको बता रहे हैं, इसको बिल्ड करना है, इसको प्रमोट करना आपने। तो दो लेगों के अंदर दो दो टी ट्वेंटी वन, आप भी T twenty one, ED level पे पचास हजार का चेक। मैंने बहुत सारे ऐसे लीडर देखे हैं, प्लेटिनम बन जाते हैं, पीडी बन जाते हैं, चेक पचास हजार का नहीं होता। तो टाइटल, ऐसे टाइटल को यार क्या करना। अगर ईडी लेवल पे साथ में नीचे वाला भी, एक और बात देखो, नीचे वाला भी बंदा बारह बारह हजार रुपया कमा रहा है और उसके नीचे वाला छह छह हजार रुपया बना रहा है, आप पचास हजार रुपया बना रहे हो, मतलब क्या है, हर कोई टी ट्वेंटी वन वाला पैसा बना रहा है। तो क्यों हमने इतना ज्यादा लगे खोलने की जरूरत है, क्यों बड़े बड़े टाइटल करने की जरूरत है, जहां पर स्ट्रक्चर ही वीक है, वॉल्यूम ही नहीं है, पैसा भी नहीं है। तो बेटर क्या है, स्ट्रक्चर्ड बिजनेस पे काम करना है, टी ट्वेंटी वन वाले फॉर्मूले पे काम करना है, वैसा स्ट्रक्चर बनाना है, आप भी पैसा कमाओ, आपके नीचे वाले भी पैसा कमाएं, उनके नीचे वाले भी पैसा कमाएं। तो आप भी टी ट्वेंटी वन, पच्चीस हजार, पचास हजार प्लस की इनकम, नीचे T twenty one, T twenty one, बारह बारह हजार रुपया तो वो कमा रहे हैं, उसके नीचे भी छह छह हजार रुपया आ रहा है, ठीक है। तो ये था पचास हजार प्लस। अब तीन लेगों के अंदर T twenty one, T twenty, हर लेग में दो दो T twenty one, T twenty one, आप भी साइड पे टी ट्वेंटी वन, इनकम हो जाएगी पचहत्तर हजार plus, seventy five thousand rupees plus आपकी इनकम, राइट। तो इनकम टाइटल हो जाएगा एससीडी, तीनों के तीनों लगे एलपीबी हो जाएंगी, और आप भी टी ट्वेंटी वन, टोटल सात टी ट्वेंटी वन चैंपियन हो गए आपकी टीम में, पचहत्तर हजार प्लस की इनकम आ जाएगी। अब एक लाख रुपया कैसे आएगा, मिलियनर क्लब में कैसे एंट्री मारोगे, जो मेरे पीछे लोगो लगा हुआ हंड्रेड प्लस मिलियनर्स, ये कैसे आएंगे दोस्तों? ये आएंगे जब आप आठ लोग नीचे टी ट्वेंटी वन वाले कर दोगे और खुद भी आप टी ट्वेंटी वन वाला कर लोगे, राइट। हर चार लाख खोलनी है, चार लाख खोल के हर लग में दो दो T twenty one, T twenty one, T twenty one, T twenty one, खुद भी टी ट्वेंटी वन, तो आपका चेक हो गया एक लाख प्लस, ठीक है। ये है एक लाख का Roadmap. अब करना क्या है, अपना हंड्रेड पीवी करना है, सेकंड क्या करना है, 21 लोगों की टीम बनानी है जो 100-100 पीवी करेंगे और यही डुप्लीकेट करना है। You have to promote and build the culture of 100 PV and T21 champions. इसको प्रमोट करना है और ये कल्चर बिल्ड करना है दोस्तों T21। मेरी रिक्वेस्ट है सभी लीडर यूनिफॉर्मिटी लेकर आए, और जैसे हमने बोला है सबसे पहले अगर मैं चलूं उन्हीं चीजों को प्रमोट करना है। जो 100 पीवी करेगा, 100 पीवी क्लब सुपरस्टार हो गया, जो अपना 100 पीवी करता है, 4 लोगों को 100-100 पीवी करवाता है अलग अलग में, उसको हम राइजिंग चैंपियन बोलेंगे। उसका भी मान सम्मान कीजिए अपनी बीएम के अंदर, राइट। जो आप पर्सनल करते हो, कंपनी की नहीं, कंपनी का अपना स्ट्रक्चर है, जो आप अपनी टीम की करते हो उसमें आप ये राइजिंग चैंपियन का कीजिए और बाद में टी ट्वेंटी वन बनाना है, ठीक है। तो ये मैंने आपको बताया 1 लाख। अब जल्दी जल्दी बताऊंगा 2 लाख, 3 लाख, 5 लाख कैसे कमाना है। सिंपल, पहले खुद 1 लाख पे आए थे, 1 लाख नीचे कमाना सिखा दो 1 लाख में, और 3 लेगों में दो दो T twenty one, T twenty one, T twenty कर दो, आपकी इनकम 1.5 लाख। नीचे पहले आप खुद टी ट्वेंटी वन वाले स्ट्रक्चर पे काम करके 1 लाख पे आए थे, अब 2 लेगों में लाख लाख कमाना सिखा दो, बाकी 2 में T twenty one, T twenty one, T twenty one, T twenty one, आपकी इनकम 2 लाख। अगर 2.5 लाख कमाना है तो 3 लेगों में 1-1 लाख वाले कमाने वाले, और चौथी लेग में T twenty one, T twenty one, और अगर आपने 3 लाख कमाना महीने का तो 4 लाख में 1-1 लाख रुपया कमाने वाले, आपकी इनकम 3 लाख। मतलब नीचे वालों की इनकम बढ़ानी है दोस्तों, तब आपकी इनकम बढ़ेगी। और अगर आप 6 लेगों में कर दोगे दोस्तों 1-1 लाख रुपया कमाने वाले, तो इनकम 5 लाख हो जाएगी। 1 करोड़ क्लब में कैसे आना है दोस्तों? सिंपल, 8 लोगों को आप 1-1 लाख रुपया कमाना सिखा दो, 8 लाख से ऊपर इनकम। 10 लेगों में सिखा दो, इनकम आपकी 10 लाख हो जाएगी दोस्तों। तो ये था बेसिक स्ट्रक्चर मिलियनेयर बनने का, कैसे आप महीने का 1 लाख रुपया कमा सकते हो दोस्तों। एक छोटी सी कहानी सुनाना चाहूंगा आपको। एक बार महाभारत के अंदर जब अब चक्रव्यूह के अंदर अभिमन्यु को घेर लिया गया था, तो उसकी उसको मार दिया गया। जब वो मर गया तो मरे हुए के मुंह के ऊपर जो जयद्रथ था, जो कौरवों की साइड था, उसने लात मारी, पैर मारा उसके मुंह के ऊपर। और जब अर्जुन को पता चला शाम को कि उसका बेटा शहीद हो गया है, तो उसको उतना दुख नहीं हुआ क्योंकि उसने वीरगति हासिल की थी। लेकिन जब उसको बताया गया कि जयद्रथ ने उसके मुंह के ऊपर, मरे हुए के मुंह के ऊपर पैर मारा था, तो दोस्तों उसको बहुत गुस्सा आया। उसने जल हाथ के अंदर जल लिया और कसम खाई कि अगले दिन सूर्यास्त होने से पहले पहले मैं जयद्रथ का वध कर दूंगा, नहीं तो मैं खुद अग्नि को अपने आप को भेंट कर दूंगा दोस्तों, चिता के अंदर बैठ जाऊंगा मैं। तो दोस्तों अगला दिन जब चढ़ा तो जब कौरवों को पता चला कि अर्जुन ने प्रतिज्ञा की है, तो कौरव बहुत खुश हुए कि आज युद्ध तो आज ही समाप्त हो जाएगा, क्योंकि जयद्रथ को वो छुपा लेंगे और अर्जुन ने शाम को अपने आप ही अग्नि के समक्ष अपने आप को रख देना है और समाधि ले लेनी है और वो भस्म हो जाएगा आग में जलकर, तो कौरव जीत जाएंगे। तो उनका एक ही मकसद है कि जयद्रथ को छुपाया जाए। तो जयद्रथ को छुपा लेते हैं और कौरव जो अर्जुन थे वो कृष्ण महाराज जी के साथ सुबह सुबह निकल जाते हैं युद्ध में, ढूंढते हैं, जयद्रथ नहीं मिलता, सब पांडव ढूंढते हैं, नहीं मिलता, बड़ी टेंशन वाला माहौल बन जाता है। दोपहर का टाइम आ जाता है दोस्तों, अर्जुन का टेंशन होनी शुरू होती है और बाद में जैसे ही 5 बजने को आते हैं तो वो हिम्मत हार जाता है और कृष्ण महाराज को बोलता है महाराज अब नहीं कुछ हो सकता। तो दोस्तों वो क्या करता है, वाइट कपड़े डाल के आ जाता है और महाराज को बोलता है, कृष्ण जी को भी, महाराज अब तो युद्ध हम हार गए। तो वो बोलते चिंता मत कर। वो जैसे ही अग्नि की वो जो चिता होती बनती है वहां पर, तो अर्जुन आता है वहां पर सफेद कपड़े डालकर चिता में बैठने के लिए। तो कौरव बड़े एक्साइटेड होते हैं, बड़े खुश होते हैं भी जो युद्ध खत्म होने वाला, युद्ध खत्म होने वाला है। सब लोग आते हैं, चलो आओ देखते हैं, अर्जुन चिता में बैठेगा, अपने आप को अग्नि के समक्ष डाल देगा। तो दोस्तों जयद्रथ के अंदर भी एक्साइटमेंट बढ़ जाती है। तो अभी लेकिन धूप पूरी होती है, अभी सनसेट नहीं हुआ होता, तो कृष्ण महाराज सब कुछ देख रहे होते हैं। तो कृष्ण महाराज क्या करते हैं, ऊपर हाथ करते हैं हवा के अंदर ऐसे घुमाते हैं, तो जो बादल होते हैं वो सूर्य के आगे आते हैं। जैसे बादल धीरे धीरे सूर्य के आगे आते हैं तो सब लोग समझते हैं कि ये तो सनसेट हो गया, लो जी कौरव भंगड़ा भंगड़ा डालना शुरू कर देते हैं, लो जी लाड़ा लाड़ा हो जाती वहां पर, कौरव जंग जीत गए जीत गए जीत गए। और जैसे ही सूर्य अस्त बादलों के कारण होता है, जैसे लगता है उनको भी हो गया, तो दोस्तों जयद्रथ से रहा नहीं जाता, उसकी खुशी का ठिकाना नहीं रहता कोई। वैसे तो कौरवों ने उसको छुपाया होता है, लेकिन जयद्रथ फिर जिद करता भी नहीं मैंने भी देखना है, वो बड़ा रोकते हैं, लेकिन जयद्रथ भी वो चक्रव्यूह तोड़ तोड़ के बाहर निकल के सामने आ जाता है अर्जुन के, कि अब तो वो सूर्यास्त हो गया। तो जैसे ही दोस्तों जयद्रथ सामने आता है, भगवान कृष्ण अर्जुन को बोलते हैं, अर्जुन तीर कमान उठा ले अपना। अर्जुन तीर कमान उठाता है, कृष्ण महाराज फिर वापस हाथ आसमान में ऐसे मारते हैं और बादल फिर हट जाते हैं, सूर्य फिर आता है, वो तीर मार के गर्दन उड़ा देता है उसकी। मतलब क्या है, कृष्ण महाराज जी ने क्या किया, तीर नहीं चलाया, माहौल बनाया। तीर तो अर्जुन ने चला ही दिया था। सेम अगर आप चाहते हो ना आपकी टीम के अंदर लखपति आए, अगर आप चाहते हो आप खुद भी लखपति बनो, अगर आप चाहते हो कि हंड्रेड पीवी का माहौल बने, अगर आप चाहते हो टी ट्वेंटी वन लोग आए, तो क्या करना पड़ेगा, आपको माहौल बनाना पड़ेगा एज ए लीडर। आपके टीम वाले इतनी जबरदस्त बैटिंग करेंगे आप सोच भी नहीं सकते। सिर्फ करना क्या है, आपने हंड्रेड पीवी और टी ट्वेंटी वन का आपने माहौल बनाना है दोस्तों, ठीक है। So with this thank you very much.